जो पत्तेदार सब्जियां हैं, इसमें सबसे महत्वपूर्ण है पालक। पालक के लिए हमारी एक पुरानी प्रजाति है ऑल ग्रीन, और पूरे देश भर में ये काफी पॉपुलर है। जो दूसरी प्रजाति है वो है पूसा भारती। ऑल ग्रीन जो होता है वो गहरे हरे रंग के पत्ते होते हैं, और पूसा भारती जो होता है इसका पत्ता जो होता है थोड़ा हल्के रंग का होता है, नहीं हल्का जो हरा रंग होता है। इन पत्तों की खास बात यह होती है इसके पत्ते काफी मुलायम होते हैं और इनकी जो सब्जी बनती है वो काफी अच्छी बनती है। अब हम मेथी की बात करते हैं। मेथी के लिए हमारे संस्थान की पुरानी प्रजाति है पूसा अर्ली बंचिंग, और एक दूसरी मेथी होती है जो कसूरी मेथी, जिसके पत्ते हम सुखा के भी हम ड्राई रूप में भी हम लंबे समय तक उपयोग करते हैं, उसके लिए है पूसा कसूरी। बिलायती पालक जो होता है ये पहाड़ी क्षेत्रों में उगाया जाता है। उसकी एक बहुत पुरानी प्रजाति है वर्जीनिया सेवाय, और अब एक हाल में ही एक नई प्रजाति अभी विकसित की गई है पूसा बिलायती पालक। उसी प्रकार इस मौसम में बथुआ की फसल जो होती है वो काफी महत्वपूर्ण है। बथुआ में आजकल जो कटिंग वाली बथुआ होती है, जो हमारे संस्थान की प्रजाति है पूसा बथुआ वन, जिसमें हल्का पर्पल रंग का पत्ते पे कलर होता है। एक दूसरी प्रजाति आई है पूसा ग्रीन के नाम से, ये बिल्कुल पत्ता इसका हरा होता है, यानी इसमें जो बैंगनी रंग का कलर होता है वो नहीं होता है। बथुआ में भी आप मल्टी कट वेराइटी है, इसकी आप चार से पांच कटिंग तक ले सकते हैं। अगर हम इन सब्जियों की बात करें तो जो अक्टूबर का महीना है, अक्टूबर पंद्रह अक्टूबर से पंद्रह नवंबर इनके लिए बेस्ट टाइम है, इसमें हम इनकी बिजाई कर सकते हैं। इसकी खेती आमतौर पे किसी भी प्रकार की मृदा में की जा सकती है, किंतु जो बलुई दोमट मृदा है और जिसमें ऑर्गेनिक कार्बन की मात्रा अच्छी है वो इसके लिए सर्वोत्तम है, सबसे उपयुक्त है। हम लोग किसान भाइयों को बताते हैं कि कम से कम 25 टन प्रति हेक्टेयर के हिसाब से अगर आप गोबर की खाद अगर डालेंगे तो उसका जो जीवांश होगा उसकी मात्रा अधिक होगी और क्विक ग्रोथ में इसको मदद मिलेगी। अगर हम बीज दर की बात करें तो आमतौर पे जो हमारा पालक है इसके लिए करीब 20 से 25 केजी, जो बिलायती पालक है उसके लिए 30 केजी, और पालक और बिलायती पालक बथुआ जो है ये सिर्फ 2 केजी प्रचुर मात्रा में है। और अगर हम सरसों साग की बात करें, सरसों साग में भी हमारी प्रजाति है पूसा साग वन, इसका हम करीब तीन किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से इसकी बीज की आवश्यकता है, जो हमारे संस्थान से भी खरीद सकते हैं या नेशनल सीड कॉर्पोरेशन जो है वो भी इसकी बीज की बिक्री करते हैं। अगर इसमें खरपतवार की समस्या का अगर आप निवारण चाहते हैं तो बिजाई करने के तुरंत बाद जो पेंडीमिथिलिन दवा है उसका आप तीन मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में घोल बना के उसके बाद अगर उसका छिड़काव कर देते हैं तो कम से कम तीस दिन तक खरपतवार की समस्या नहीं होगी। इसके अलावा कम से कम आठ से दस दिन के बाद उसमें हल्की सिंचाई करनी पड़ती है, जिससे कि जर्मिनेशन भी अच्छा होता है और पौधों को नमी पर्याप्त मात्रा में मिलती है।